मित्र जीवन को योग्य रूप से जीने के लिए श्रीमत बगवत गीता हमें श्रिष्ट ज्ञान प्रदान करती है लेकिन जब हम हमारे जीवन से परे श्रिष्ट निर्मान से भी पूर्व के समय को जानने की और साथ ही इसे समझने की चाह रखते हैं तो ऐसे समय में ग्रंथ राज श्रीमत बगवतम सर्व श्रिष्ट है मित्र जब भी हम हमारे आसपास के वातावरन और श्रिष्टी को देखते हैं तो ये प्रश्ण मन में जरूर आता है कि श्रिष्टी के निर्मान से पूर्व क्या हुआ होगा यदि उस समय कुछ नहीं था तो फिर क्या था मित्र श्रीमत पागवत महापुरान के दूसरे सकंद के नौवे अध्याय में 33 श्लोक में श्री भगवान ने इस प्रश्ण का उत्तर दिया है तो आईए जानते हैं ये क्या है मित्र ये श्लोक श्री भगवान और ब्रह्माजी के समवाद का हिस्सा है जहां पर श्री भगवान ब्रह्माजी से कहते है कि हे ब्रह्मा वह मैं ही हूँ जो श्रिष्टि के पूर्व में विद्यमान था जब मेरे अतरिक कुछ भी नहीं था तब इस श्रिष्टि की कारण स्वरूपा वावतिक प्रकृती भी नहीं थी जिसे आप अभी देख रहे हैं वह भी मैं ही हूँ और प्रले के बाद जो शेश रहेगा वह भी मैं ही हूँ दोस्तों यहां पर ध्यान देना जरूरी है क्योंकि स्वयम पूरण पुर्शोत्य भगवार ब्रहाजी को संबोधित कर रहे हैं और स्वयम सपष्ट शब्डों में कह रहे हैं कि वे स्वयम ही वह है जो श्रिष्टि के पूर्व में विद्यमान थे श्रिष्टी के जो पालम करता है और वही है जो प्रले के पश्चार भी शेश रह जाते हैं दोस्तो इस समय ब्रह्माजी अपने समक्ष अपने अधिश्ठाता स्वामी को देख रहे हैं जो स्रिष्टि के प्रले के बाद भी देव्य स्वरूप में विद्यमान रहते हैं ब्रह्मा जी अभी जिस स्वरूप का दर्शन कर रहे हैं वही स्वरूप स्रिष्टि के निर्मान से पहले भी विद्यमान था संसार में जो कुछ भी दिख रहा है वह भी भगवान के शक्ति का ही विस्तार है अतहन निश्कर्ष ये निकलता है कि भगवान का स्वरूप, श्रिष्टी, पालग तथा सहार इन तीनों परिस्तियों में बना रहता है आज के इस विडियो में हमने श्रीमत तागवत महापुरान के आधार पर जानकारी दी कि किस प्रकार से श्रिष्टे निर्मान के पूर्व के समय में क्या था और वह कौन है जो प्रलाई के बाद भी शेश रह जाता है अगर आज को विडियो पसंद आया हो तो विडियो को लाइक शेर और कमेंट जरूर करें ऐसे ही इंट्रस्टिंग और नॉलज़िबल विडियो देखने के लिए हमारे चैनल दे इन्फो शिन को सब्सक्राइब करना ना पूले मिलते हैं नेक्स्ट विडियो में तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग